तो चलो दोस्तों, आज हम लोग कहानी को कंटिन्यू करते हैं। सोचा है आज पूरा कहानी को ख़त्म ही कर देना है। तो कल हम लोग देखे थे कि हमारे लेखक ब्रेड बेंगल्स खा रहे थे, खा लिए। उसके बाद वो ब्रेड का इम्पोर्टेंस बताते हैं कि गोवा में ब्रेड का क्या इम्पोर्टेंट है। अगर किसी का शादी में गिफ्ट देना हुआ ना, तो उस समय गिफ्ट के साथ मीठा ब्रेड रहना बहुत ज़रूरी है। अगर मीठा ब्रेड नहीं है ना, तो शादी का गिफ्ट का कोई मीनिंग नहीं निकलता है, कोई मतलब ही नहीं निकलता है। तो वो स्वीट ब्रेड को बोल कहते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर कोई पार्टी है, कोई भोज खिलाया जा रहा है, तो उसमें अगर ब्रेड ना हो तो उस पार्टी का चमक खो जाता है। जैसे आजकल का ज़िंदगी में हमारे यहाँ अगर शादी का पार्टी खिला रहे हो ना, तो उसमें मीट रहना ज़रूरी है। अगर मीट नहीं रहा ना, तो लोग कहते हैं कि कुछ इज्जत नहीं किया। कुछ लोग तो इतना धूर्त होते हैं कि जब तक उसको मीट का चखना और साथ में दारू नहीं दिया जाए तो भोजन ही नहीं करते। अब क्या बताना, तुम लोग का तरफ का भी ऐसा ही हालत है कि कुछ दूसरा हालत है, ज़रा कमेंट में बताना। तो गोवा का हालत कुछ इसी प्रकार से है। अगर कोई पार्टी में या फिर कोई भोज में ब्रेड नहीं दिया तो आदमी लोग कहते हैं कि ये तो कोई इज्जत नहीं किया। अच्छा, अगर गोवा में किसी बेटी का इंगेजमेंट हो रहा है तो महिला लोग को तो बहाना मिल जाता है, वे लोग पूरा सैंडविच सब बनाना शुरू कर देती है और पूरा बनाने के बाद तो समझते ही हो क्या करना होता है, खाना होता है। <laughs> तो किसी बेटी का इंगेजमेंट में सैंडविच जरूरी है। अभी क्रिसमस आ रहा है, क्रिसमस या फिर और किसी भी त्यौहार में वहाँ केक रहना जरूरी है। केक और एगो चीज़ खाने वाला रहता है जिसका नाम है बोलिनहास। तो केक और बोलिनहास ये दोनों चीज़ क्रिसमस या फिर कोई दूसरा त्यौहार हो, ये चीज़ रहना बहुत ज़रूरी है। जैसे तुम बर्थडे उड्डे करते हो तो उसमें केक रहना जरूरी होता है ना, वैसा ही वहाँ पर क्रिसमस या फिर कोई दूसरा फेस्टिवल में केक और बोलिनहास, बोलिनहास भी एगो मिठाई का नाम है, खाने वाला चीज़ होगा ना यार। तो ये सब रहना बहुत ज़रूरी है गोवा में। तुम तो समझ सकते हो गोवा में ब्रेड और ब्रेड बनाने वाला भट्ठी और ब्रेड बेचने वाला बेकर, ये सब का कितना इम्पोर्टेंस है। ब्रेड के बिना कुछ काम ही नहीं होता। <laughs> अच्छा, पोर्टुगीज डेज में, मतलब जब पोर्टुगीज लोग इंडिया को कॉलोनी बनाए थे, उस समय बेकर्स लोग एगो ड्रेस पहनते थे जिसको कबाई बोलते हैं। यहाँ पर तुम देख सकते हो कैसा ड्रेस है यार, दिख रहा है एगो तौलिया कोढ़ल है, शर्ट पैंट कुछ नहीं, एगो तौलिया ओढ़ल है जैसा दिख रहा है। तो ऐसा ही ड्रेस होता था उस समय। <laughs> यार देख के हंसी लगता है। और हमारे लेखक जब छोटे थे उस समय बेकर्स लोग कुछ दूसरे ड्रेस पहनते थे। क्या क्या पहनते थे बेकर्स लोग? एगो शर्ट पहनते थे और नीचे ट्राउज़र रहता था। ऐसा पैंट रहता था ना यार कि उसको फुल पैंट भी नहीं बोल सकता है तुम, और उसको तुम हाफ पैंट भी नहीं बोल सकता है। फुल और हाफ के बीच का पैंट। वो लोग ऐसा पैंट पहनता था जो घुटना से नीचे तक आता था। देखो, हाफ पैंट उस उस पैंट को कहते हैं जो घुटना से ऊपर तक आए, और फुल पैंट तो जानते ही हो, पूरा नीचे तक आ जाए उसको फुल पैंट कहते हैं। लेकिन ये लोग ना हाफ पैंट पहनते थे, फुल पैंट, ये घुटना से नीचे तक आने वाला पैंट पहनते थे। आजकल भी कोई गोवा में अगर उस तरीके का पैंट पहने ना, हाफ पैंट से थोड़ा सा बड़ा हो जो कि घुटना से नीचे तक आए, तो गोवा के लोग उन लोग को पेडर कह के बुलाते हैं, क्योंकि वो पेडर जैसा ड्रेसे पहना है। <laughs> तुम्हारे इस चैप्टर का लास्ट पैराग्राफ में ये बताया गया है कि ये बेकर लोग अपना बिल कैसे कलेक्ट करते थे। मतलब पूरा ब्रेड व्रेड तो सब बेच दिया, लेकिन ब्रेड बेचने के बाद पैसा कैसे कलेक्ट करता था। या ब्रेड दो, ब्रेड लो पैसा दो, ऐसा नहीं करते थे। जो महीना महीना में पैसा लेते थे। मतलब जैसे कि यार डेली तुम्हारे दूध वाला दूध चाहिए है, डेली तुमसे पैसा थोड़े ना लेता है, महीना खत्म होता है उसके बाद पैसा मांगता है। तो इसी प्रकार से ये लोग भी थे। जैसे अभी दिसंबर का महीना चल रहा है ना, तो पूरा दिसंबर तक ब्रेड देते, उसके बाद तीस दिसंबर को पैसा का हिसाब करते थे, जिससे पैसा जितना लेना था ले लेते थे। जैसे दूध वाला तुम्हारे घर करता है वैसा ही ये बेकर वाले लोग भी करते थे। अच्छा, जैसे दूध का हिसाब लगाया जाता है कि आज एक लीटर, कल आधा लीटर, तो ये लोग वो सब हिसाब कहाँ लगाते थे? यार ये लोग ऐसा हिसाब दीवार में लगाते थे, दीवार में पेंसिल से लिख देते थे कि हाँ एक तारीख को इतना ब्रेड दे दिए, इतना ब्रेड बेंगल्स दिए, ऐसा कह कह के पूरा हिसाब लगाते थे। फिर महीना के लास्ट में वो सबको जोड़ के फिर पैसा जितना होता था ले लेते थे। वैसे भी यार ये बेकिंग का काम कर रहे ना, उन लोग का फायदा का बिजनेस था। कैसे फायदा का बिजनेस था, ऐसे कैसे तुम कह सकता है फायदा का बिजनेस था? यार इसके लिए दो तीन पॉइंट है, अगर तुम्हारा एग्जाम में भी क्वेश्चन है ना तो ये पॉइंट को लिख देना, पूरा का पूरा नंबर मिलेगा। देखो अगर उसका ये घाटा का बिजनेस रहता तो वो लोग तो भूखे रहता, लेकिन यार वो कभी भूखे नहीं रहा, उसका परिवार कभी भूखे नहीं रहा। दूसरा प्रूफ देखो भैया, वो उसका परिवार और उसका जितना भी नौकर चाकर था ना, वो लोग हमेशा खुश दिखते थे और अमीर जैसा रहते थे। मतलब अमीर लोग जैसे रहता है ना, कोई त्योहार आया तो नया नया कपड़ा पहन लिए, ऐसा ही अमीरों के जैसा रहते थे और हमेशा खुश दिखते थे। ये दूसरा प्रूफ है। और तीसरा प्रूफ, सबसे बड़ा प्रूफ, जिसको देख के तुम कह सकते हो कि ये बेकरी उसके लिए सही में फायदा का बिजनेस था कि यार वो लोग मोटा ताज़ा बहुत दिखते थे। कोई बेकर आ रहा है ना तो तुम दूर से देख के पहचान लोगे कि ये बेकर है, वो लोग पूरा मोटा ताज़ा होता है। यार रुको, थर्ड लाइन थोड़ा सा लंबा हो गया ना, इसको छोटा करके मैं लिख देता हूँ। कितना लंबा लिखना है, छोटा छोटा लिखो, एक वर्ड में ज़्यादा शब्द। ये थर्ड वाला सेंटेंस में एक वर्ड आया है प्लम्प। प्लम्प मतलब होता है मोटा ताज़ा। यार वो लोग पूरा मोटा ताज़ा रहते थे, तो खाएगा पिएगा तभी ना मोटा ताज़ा होगा यार। अगर नहीं खाएगा पिएगा गरीब रहेगा वो तो डांटी जैसा पतला रहेगा। आज भी गोवा में ना यार कोई भी कटहर जैसा मोटका आदमी देखता है ना तो उसको बेकर से कंपेयर किया जाता है कि ये बेकर है, ऐसा कह के। तो भैया उम्मीद करता हूँ चैप्टर तुम्हें बहुत मज़ा आया होगा। यार मुझे भी बहुत मज़ा आया। चलो कल ट्राई करता हूँ कुर्ग का वीडियो बना दूँ, ठीक है। चलो बाय।